गुड मॉर्निंग बच्चों, स्वागत है आपका आज की क्लास में। और आज हम करने जा रहे हैं class six NCERT chapter number one, अपनी संख्याओं की जानकारी, यानी कि नोइंग अवर नंबर्स। तो आज करेंगे बच्चों हम exercise 1.2 question number five को। देखो क्वेश्चन नंबर फाइव जैसे कि आपको स्क्रीन के ऊपर आपके दिखाई दे रहा है, अंकों छः दो सात चार और तीन में से प्रत्येक का केवल एक बार प्रयोग करते हुए पाँच अंकों की बनाई जा सकने वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं का अंतर ज्ञात करो। देखो बच्चों, आपके पास यहाँ पे पाँच अंक दे रखे हैं, ठीक है, जैसे आपको दिख रहा है एक दो तीन चार और पाँच, ठीक है। इनसे हमने क्या करनी है, इनका सिर्फ एक एक बार यूज करना है, एक एक बार प्रयोग करना है जैसे लिखा आपके क्वेश्चन में, और सबसे बड़ी संख्या बनानी है। फिर इन्हीं का यूज़ करना है और एक बार सबसे छोटी संख्या हमने बनानी है। जब बड़ी संख्या और छोटी संख्या हमारे पास बन जाएगी बच्चों, तो फिर हमें क्या निकालना है, उन संख्याओं का अंतर ज्ञात करना। अंतर माने डिफरेंस, यानी कि उनको माइनस कर देना है। तो रिजल्ट जो आएगा, यानी जो उत्तर आएगा, वही आपका रिक्वायर्ड आंसर होगा, यानी कि वही हम आप निकालना चाह रहे थे। तो सबसे पहले बात करेंगे इसका हल में कि दिए अंक, सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन में क्या दिए हैं, अंक दिए हैं। कौन कौन से अंक दिए हैं, देखो उनको दोबारा से, छः कॉमा दो कॉमा सात कॉमा चार कॉमा तीन आपको दिखाई दे रहा है, जैसे ये दिखा है यहाँ पे, ठीक है। अब इन अंकों से सबसे बड़ी संख्या क्या बनाई जा सकती है, यानी सबसे बड़ी संख्या का मतलब होता है कि उसका इकाई का अंक सबसे छोटा होगा। इनमें सबसे छोटा ढूंढो, सबसे छोटा कौन सा इकाई, दो है तो दो इकाई के अंक पे आएगा, उसके थोड़ा सा बड़ा ढूंढो, फिर थ्री, फिर देखो क्या क्या है, ठीक है, फिर फोर आएगा, फिर क्या आएगा, सिक्स आएगा और फिर सेवन। यानी कि जो सबसे बड़ी संख्या होगी वो आपकी किस साइड आएगी, बाईं ओर आएगी, और सबसे छोटी संख्या किस ओर आएगी, आपके इकाई यानी कि दाईं ओर आएगी, ठीक है। तो इसका मतलब सबसे बड़ी संख्या तो क्या बनी, ये बनी, क्या बनी, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, छिहत्तर हजार चार सौ बत्तीस। सबसे बड़ी संख्या क्या बनाई जा सकती है, छिहत्तर हजार चार सौ बत्तीस। तथा सबसे छोटी संख्या, जैसे उसने कह रखा है कि सबसे छोटी संख्या भी बनाइए, तो सबसे छोटी संख्या क्या बनाना है, आपने ज़्यादा दिमाग चलाने की जरूरत नहीं है, आप इसको ठीक उल्टा कर लीजिए, यानी कि सबसे दो जो है, जो सबसे बड़ा है उसको इकाई के अंक के साथ उसमें रख लीजिए प्लेस पे, स्थान पे। तो सबसे बड़ा नंबर यहाँ पे क्या है, सात है, ठीक है, अंक क्या है, सात है, तो सात यहाँ पे रखिए, फिर छः, फिर चार, फिर तीन, दो, जो सबसे छोटा है उसको इस साइड से आप स्टार्ट करेंगे, यानी कि बाएं ओर से स्टार्ट करेंगे। तो देखो इससे क्या बन जाएगा, ये इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हज़ार, ठीक है, तेईस हज़ार चार सौ सड़सठ हो जाएगा, ठीक है। और सबसे बड़ी क्या बनी थी, छिहत्तर हज़ार चार सौ बत्तीस। अब ये सबसे बड़ी संख्या बनी बच्चों पांच अंकों की, ये सबसे छोटी संख्या बनी जैसा आपको दिखाई दे रहा है। अब बोल रहा है कि इनका क्या निकालना हमने, अंतर निकालना है। तो अंतर मतलब होता है माइनस करना, तो माइनस करेंगे तो आपको पता है कि इसमें से ये आपने घटा देना है। तो यहाँ पे एक दो में से सात गए तो घटेगा नहीं, यहाँ से हम क्या करेंगे एक हासिल लेंगे तो ये हो जाएगा आपका बारह, बारह में से सात गए तो क्या होगा पाँच, यहाँ बचेगा आपका दो, फिर एक यहाँ से लेंगे तो वो बनेगा बारह, बारह में से छः गए तो आपका छः बचेगा, यहाँ बच जाएगा बच्चों तेरह यानी तीन, तेरह हो जाएगा बाद में एक हासिल लेने से, तो तेरह में से चार गए तो नौ, यहाँ बचेगा आपका पाँच, पाँच में से तीन गए तो दो, और यहाँ पे क्या बचेगा बच्चों आपका सात में से दो गए तो पाँच, तो ये आपका बचा बावन हज़ार नौ सौ पैंसठ। तो इस हिसाब से आपने देखा कि हमने सबसे पाँच अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर निकाला। तो होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। देखो सिक्स में बोल रहा आपसे कि एक मशीन है उसका औसतन एक दिन में क्या बना रही हो, दो हज़ार आठ सौ पच्चीस पेज बनाती है, ठीक है। एक दिन में कितने पेज बना रही है, दो हज़ार आठ सौ पच्चीस, ठीक है। और जनवरी 2006 में उस मशीन ने कितने पेज बनाए, आपसे पूछा जा रहा है कि जनवरी महीने में यानी जनवरी 2006 में उस मशीन ने कितने पेज बनाए, जबकि वो एक दिन में कितने बना रही है, 2825 पेज बना रही है। तो बच्चों आप समझ गए होंगे कि क्या करना है। तो यहाँ पे लिखा है, दिया है, लिखेंगे हम कि एक दिन में बनाए पेचों की संख्या कितनी है, 2825। और जनवरी माह में कितने दिन होते हैं, 31 यानी 31 दिन होते हैं। आपको पता है जनवरी में 31 दिन होते हैं, ठीक है। ऐसी जनवरी की जगह में आपको फरवरी दे सकता है एग्जाम वाला पेपर में, मार्च अप्रैल कुछ भी दे सकता है। तो आपको सिर्फ ये ध्यान देना है कि उस महीने में कितने दिन होते हैं। तो यानी कि जैसे जनवरी माह में कितने दिन होते हैं, इकतीस। अब एक दिन में इतने बना रहा है तो थर्टी वन डे में कितना बनाएगा, तो इसका मतलब आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, गुणा करना पड़ेगा। तो आप लिखेंगे कि पूरे माह यानी कि जनवरी माह में बनाए पेंचों की संख्या 2825 गुणा इकतीस हो जाएगा। वही बात है ना कि जैसे आप एक दिन में, एक दिन में पाँच रोटी खाते हैं, ठीक है, तो दस दिन में कितनी खाओगे भाई, दस दिन में कितना मल्टीप्लाई करेंगे ना हम, फाइव को इसके मल्टीप्लाई कितनी खाओगे, पचास। तो वैसी बात है कि अगर एक दिन में इतने पेज बन रहे हैं तो थर्टी वन डे में यानी इकतीस दिन में कितने बचेंगे, बनेंगे, इतने बनेंगे। कितना आ गई ये, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर पेंच बनेंगे। यानी कुल पेंचों की संख्या जो माह जनवरी 2006 में बनाए गए थे वो है आपके eighty seven thousand five hundred seventy five. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर सात हम पढ़ रहे हैं। एक व्यापारी के पास अठहत्तर हज़ार पाँच सौ बयानबे रुपए थे, ठीक है। उसने चालीस रेडियो खरीदने का ऑर्डर दिया तथा प्रत्येक रेडियो का मूल्य बारह सौ रुपये था। इस खरीदारी के बाद उसके पास कितनी धनराशि शेष रह जाएगी। देखो बच्चों व्यापारी है एक कोई, उसके पास कुल कितने धनराशि थी, अठहत्तर हज़ार पाँच सौ बयानबे, ठीक है। तो आपने लिख लिया, दिया है व्यापारी के पास कुल धनराशि कितनी थी, अठहत्तर हज़ार पाँच सौ बयानबे। एक रेडियो का मूल्य कितना था, बारह सौ। उसने जो ऑर्डर किए चालीस रेडियो, तो एक रेडियो का मूल्य कितना था, बारह सौ रुपये में एक रेडियो खरीदा उसने। और खरीदे गए रेडियो की संख्या कितनी थी, चालीस। इसका मतलब आप सोचो कि अगर सपोज आपको रेडियो खरीदने हैं सब, ठीक है, अगर आपको रेडियो खरीदने हैं चालीस और एक रेडियो का मूल्य कितना है, बारह सौ, तो सबसे पहले आप क्या करोगे भाई, आप दुकानदार को कितने रुपए दोगे, कितने रुपए दोगे? यानी चालीस रेडियो की कीमत निकालनी पड़ेगी। चालीस रेडियो की कीमत कितनी हो जाएगी? बारह सौ गुणा चालीस। भाई एक रेडियो की कीमत कितनी है? बारह सौ। तो चालीस की कितनी होगी? मल्टीप्लाई करते ना हम, तो मल्टीप्लाई करने पे कितने आ जाएंगे? अड़तालीस हज़ार। इसका मतलब उसने अड़तालीस हज़ार रुपये क्या कर लिए? खर्च कर लिए रेडियो पे, ठीक है। अब उसके पास रुपए कितने थे शुरू में? अठहत्तर हज़ार पाँच सौ बयानबे। तो बोल रहा है कि उसके पास अब कितनी धनराशि शेष बचेगी, तो अब लिखेंगे हम तब उसके पास शेष धनराशि होगी कुल धनराशि जितनी थी पहले से माइनस चालीस रेडियो की कीमत। क्यों? क्योंकि चालीस रेडियो की कीमत इसलिए लिख रहा हूँ बच्चों क्योंकि चालीस रेडियो की कीमत कितनी? अड़तालीस हज़ार वो दुकानदार को दे चुका है। तो उस व्यापारी के पास अब कितनी बचेगी? इसका मतलब जो उसके पास कुल धनराशि थी उसमें से चालीस रेडियो की कीमत को आप घटाएंगे तो आपके पास आ जाएगा तीस हज़ार पाँच सौ बयानबे रुपये। तो इसका मतलब उस व्यापारी के पास बच्चों अब बचेगा तीस हज़ार पाँच सौ बयानबे रुपये बचेंगे शेष। तो यही आपका आंसर होगा। होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। Thank you so much.